हेलो दोस्तों, मैंने अपने YouTube एप्लीकेशन पर एक चैनल ओपन किया हुआ है जिसका नाम है धापा सिस्टर व्लॉग्स। ठीक है, मैं आपको लेके चलता हूं इसके about section में। तो आप यहां पर देखेंगे कि इन्होंने अपने चैनल पर Instagram का लिंक ऐड कर रखा है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि आप अपने चैनल के about section में Instagram का लिंक किस तरीके से डालें या एक्टिवेट करें। तो दोस्तों इसके लिए आपको चलना पड़ेगा गूगल क्रोम पर। ठीक है, मैंने दोस्तों यहाँ पर क्रोम ओपन कर लिया है। ठीक है, आप यहाँ पर सर्च करेंगे YouTube। ठीक है, क्रोम पर आप YouTube ऐप ओपन करेंगे। ठीक है, मैंने यहाँ पर YouTube सर्च कर दिया है। तो देखिए आपको यहाँ पर कॉर्नर में अपने चैनल का लोगो दिखाई देगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर ये आगा, इस लोगो पर आप क्लिक करेंगे। तो मैंने जैसे ही इस लोगो पर क्लिक किया है, यहाँ पर your channel का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर हम क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो दोस्तों जैसे ही your channel पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कस्टमाइज चैनल का आपको ऑप्शन एक दिखेगा। कस्टमाइज चैनल पर मैंने क्लिक कर दिया है। तो देखिए आपका चैनल ओपन हो रहा है अभी। तो दोस्तों ये आपको वाई टी स्टूडियो पर लेकर आ गया है, studio dot YouTube dot com. ठीक है, अब आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका चैनल कस्टमाइजेशन का जो ऑप्शन है वो खुलकर आया है। यहाँ पर यहाँ पर आपको तीन हेडिंग दिख रही होंगी, एक तो लेआउट है, एक ब्रांडिंग है, एक बेसिक इन्फो है। तो दोस्तों बेसिक इन्फो वाला जो ऑप्शन है इस पर हम क्लिक कर देंगे। ठीक है, बेसिक इन्फो वाले ऑप्शन पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर लिंक का ऑप्शन दिखाई देगा, लिंक्स। इसमें लिखा हुआ है add links plus add link. ठीक है दोस्तों, आपको जिस भी सोशल मीडिया का अकाउंट की लिंक यहाँ पर डालनी है तो आपको करना पड़ेगा प्लस ऐड लिंक पर क्लिक। तो मैंने दोस्तों प्लस ऐड लिंक पर क्लिक कर दिया है और आप यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट लिखा हुआ है, अ, लिंक टाइटल और सेकंड में यूआरएल रिक्वायर्ड। ठीक है, तो लिंक टाइटल में हमको यहाँ पर डालना है Instagram का लिंक, तो हमने यहाँ पर लिख देंगे Instagram। ठीक है, मैंने यहाँ पर Instagram लिख दिया है। अब देखिए, अब यहाँ पर मांग रहा है ये यूआरएल रिक्वायर्ड, तो यूआरएल हम कैसे लेंगे वो उसके लिए आपको चलना पड़ेगा Instagram अकाउंट पर। ठीक है, तो मैं यहाँ से इसको मिनिमाइज करता हूँ और मैं आपको लेके चलता हूँ अपने Instagram आईडी पर। ठीक है दोस्तों, मैंने यहाँ पर Instagram, Instagram ओपन कर लिया है और यहाँ पर देखिए मैं आपको लेके चलता हूँ अपने Instagram प्रोफाइल में। तो दोस्तों मैंने जैसे Instagram प्रोफाइल ओपन करी है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एडिट प्रोफाइल। इस एडिट प्रोफाइल पर मैं क्लिक करूँगा तो देखिए दोस्तों आपको दो चीज़ यहाँ पर दिखाई देंगी, एक तो नेम और एक यूज़र नेम। ठीक है, तो हमको यहाँ से इसका जो यूज़र नेम है उसको कॉपी कर लेना है। यूज़र नेम पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों इसको हम कॉपी कर लेंगे। ठीक है, तो मैंने इसको कॉपी कर लिया है यहाँ से। अब मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ, फिर मैं चलता हूँ क्रोम पर। ठीक है, तो दोस्त-, दोस्तों ये यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर ये पूछ रहा है यूआरएल रिक्वायर्ड, हमने Instagram तो लिख दिया है टाइटल की जगह पर, अब यहाँ पर हमको यूआरएल डालना है। तो यूआरएल में आपको क्या लिखना है दोस्तों, सबसे पहले आप लिखेंगे Instagram।
ठीक है, इंस्टाग्राम लिख दिया है dot com, Instagram dot com. अब आपको लगाना पड़ेगा एक स्लैश, ठीक है, स्लैश लगा दिया। इसके बाद में जो आप कॉपी करके लेकर आए हैं, ठीक है, इंस्टाग्राम से जो आपने कॉपी किया है उसको यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये आपकी पूरी लिंक बन चुकी है, ठीक है। एक बार और, और बता देता हूँ आपको, ठीक है। लिंक टाइटल में हमने इंस्टाग्राम लिख दिया और यूआरएल रिक्वायर्ड की जगह पे इंस्टाग्राम डॉट कॉम स्लैश जो हमने यहाँ पर अभी कॉपी करके हम लेकर आए हैं इंस्टाग्राम से, वो हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। अब आपको कॉर्नर में दोस्तों ये पब्लिश का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर हम कर देंगे क्लिक, ठीक है। तो मैंने पब्लिश के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है, तो देखिए यहाँ पर सेव हो चुका है, ठीक है, सेव चेंज, ये सेव हो चुका है। अब मैं आपको दिखाता हूँ अपने चैनल पर ले जाके कि इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो ऐड हुआ या नहीं हुआ। तो मैं इसको यहाँ से मिनिमाइज करता हूँ और मैं आपको लेके चलता हूँ अपने YouTube channel पर। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से मेरा YouTube channel ओपन हो गया है और मैं यहाँ पर जैसे ही लोगो पर क्लिक करूँगा, योर चैनल पर मैं चले जाऊँगा, ठीक है। दोस्तों your channel के बाद में हम जैसे ही about section में जाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि मेरे YouTube channel पर जो इंस्टाग्राम का लिंक है वो दोस्तों एक्टिवेट हो चुका है, ठीक है। आपको इंस्टाग्राम लिखा दिख रहा होगा यहाँ पर। आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, यानी आपके चैनल पर जो भी ऑडियंस आएगी, ठीक है, जो भी व्यूअर्स आएंगे, वो आपके इंस्टाग्राम पर जैसे ही क्लिक करेंगे इस लिंक पर, आपको सीधा सीधा वो आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर पहुंच जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ से इस तरीके से मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन हो चुका है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ एक परसेंट भी समझ में आया हो, तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।